Interview secrets tip number चार, जब भी आप कोई चीज़ एक्सप्लेन कर रहे हैं या कम्युनिकेट कर रहे हैं, आप कितने क्लियर है अपने कम्युनिकेशंस में, इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। ये communication इंटरव्यू के दौरान हो सकता है कि आपने अपने पिछले जॉब में क्या किया, आपने किसी एजुकेशन का डिसीजन किसी किस लिए लिया, या फिर आपने इस कंपनी में अप्लाई क्यों किया, आपको क्या अच्छा आता है, क्या चीज़ आप सीखना चाहते हो, इस कंपनी को आप क्यों पसंद करते हो। इन चीज़ों को कम्युनिकेट करना एक इंटरव्यू में ज़रूरी होता है, क्योंकि ये एक स्किल है जो आपको रोज़ाना अपने काम में लगने वाला है। आपको अपने कलीग्स के साथ, क्लाइंट्स के साथ, बॉस के साथ, हर किसी के साथ ऑफन कम्युनिकेट करना होता है, स्पेशली वर्क फ्रॉम होम के सेटअप में, जहाँ पे महामारी के चलते आजकल तो वर्क फ्रॉम होम बढ़ रहा है, तो कभी आप रिमोटली काम कर रहे हो, कभी आप कोई मैसेज भेज रहे हो। communication स्किल्स को या आर्टिकुलेट होने को अक्सर लैंग्वेज स्किल्स से कोरिलेट किया जाता है कि आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए या आपकी hindi अच्छी होनी चाहिए। मैं इन दोनों ही बातों को नहीं मानता। मैं मानता हूँ मेरी इंग्लिश और hindi दोनों ही थोड़ी कच्ची है, लेकिन जब आप कोई चीज़ एक्सप्लेन कर रहे हो या कोई चीज़ बता रहे हो, दो चीज़ें का चीज़ों का ध्यान दीजिए। पहला, आपके शब्द जो है वो क्लियर होने चाहिए, तो आप थोड़ा धीरे बोलेंगे, अपने शब्दों को सोच के क्लियरली बताएंगे तो वो सामने वाले को अच्छे से समझ में आएगा। दूसरा, जब आप कोई चीज़ बोल रहे हैं तो उसका कंटेक्स्ट क्या है, सामने वाले से क्या एक्शन आप एक्सपेक्ट करते हो, या फिर एक सिंपल चीज़ कोई भी रिक्वेस्ट आप कर रहे हो तो वो रिक्वेस्ट क्यों कर रहे हो, थोड़ा सा कंटेक्स्ट समझा के थोड़ा अच्छे से अगर आप अपना मैसेज फ्रेम करें, वर्बल communication हो या रिटन communication हो, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे और आप बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी होंगे, सिर्फ इंटरव्यू में नहीं, अपने करियर में भी।